Bangladesh के बल्लेबाज लिटन दास ने पाकिस्तान के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में अपने करियर का चौथा शतक जड़ा। उन्होंने Bangladesh की पहली पारी में संयम से बल्लेबाजी की और दोनों ने मिलकर एक सौ पैंसठ रन की साझेदारी की। लिटन द्वारा खेली गई यह पारी Bangladesh को संभालने में मददगार साबित हुई। इंग्लैंड के कप्तान Joe Root ने अपने चौंतीसवें टेस्ट शतक के साथ ब्रायन लारा, महेला जयवर्धने, सुनील गावस्कर और यूनुस खान के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। रूट ने सिर्फ 111 गेंदों में अपना शतक बनाया है, जो टेस्ट क्रिकेट में उनका सबसे तेज शतक है। दक्षिण अफ्रीका के पूर्व दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज एबी डिविलियर्स ने भारत दौरे के दौरान दोस्तों के साथ पैडल टेनिस खेली। इस वीडियो में उन्हें जहीर खान, रॉबिन उथप्पा, आकाश चोपड़ा और ब्रेट ली भी नजर आ रहे हैं। विलियर्स ने पैडल टेनिस को मजेदार और शरीर की कसरत के लिए बेहतर माना है। भारतीय क्रिकेट के दो दिग्गज खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी और Virat Kohli के बीच का रिश्ता हमेशा चर्चा का विषय रहा है। धोनी और कोहली ने एक लंबा समय भारतीय टीम के लिए एक साथ खेलते हुए बिताया और एक दूसरे की कप्तानी में भी खेलकर अपनी छाप छोड़ी। यह भी पढ़े, आमिर ने दो साल पहले ही कर दी थी शाहीन को लेकर भविष्यवाणी, जो अब हो रही सच साबित। धोनी कोहली का क्रिकेट करियर दो शून्य शून्य आठ शून्य नौ से जुड़ा हुआ है। जब धोनी ने भारतीय टीम की कप्तानी संभाली, तब कोहली एक उभरते हुए खिलाड़ी थे। माही की कप्तानी में खेलते हुए विराट ने अपने खेल को निखारा और जल्द ही दुनिया के शीर्ष बल्लेबाजों में शामिल हो गए। धोनी के नेतृत्व में भारत ने 2011 का वनडे वर्ल्ड कप और 2013 की चैंपियंस ट्रॉफी जीती, जिसमें कोहली का योगदान अहम रहा। 2014 में धोनी ने टेस्ट टीम की कप्तानी कोहली को सौंपी और 2017 में सभी फॉर्मेट्स की कप्तानी उन्हें ही दे दी। धोनी ने कहा कि कोहली वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे बेस्ट खिलाड़ियों में से एक हैं, जबकि कोहली भी धोनी को अपना गुरु मानते हैं और कहते हैं कि उन्होंने पूर्व कप्तान के मार्गदर्शन में बहुत कुछ सीखा है।
लंदन के लॉर्ड्स मैदान में इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच चल रहे टेस्ट सीरीज के दूसरे मैच में Joe Root ने इतिहास रच दिया। रूट ने इस टेस्ट की दोनों पारियों में शतक जड़े, जहां उन्होंने पहली पारी में 143 और दूसरी पारी में 103 रन बटोरे। रूट टेस्ट क्रिकेट में धीरे-धीरे Sachin Tendulkar के सबसे ज्यादा रन के रिकॉर्ड के करीब पहुंच रहे हैं। पाकिस्तान के सबसे बड़े स्टार में से एक Shaheen Shah Afridi को Bangladesh के विरुद्ध दूसरे टेस्ट में पाकिस्तानी टीम से बाहर कर दिया गया है। शाहीन को अपनी गेंदबाजी के साथ-साथ वर्कलोड भी मिला था और टीम उन्हें तीनों फॉर्मेट में देखना चाहती थी। Hong Kong की क्रिकेट टीम ने ICC men's T twenty world cup Asia qualifier में मंगोलिया के खिलाफ 9 विकेट से जीत दर्ज की। इस मुकाबले में Hong Kong ने महज 10 गेंदों में 18 रनों का लक्ष्य हासिल कर लिया। यह मैच शनिवार को कुआलालंपुर के बयूमास ओवल में खेला गया। दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में दक्षिण दिल्ली के Priyansh Arya ने एक ओवर में उत्तरी दिल्ली के मनन भारद्वाज के खिलाफ छह छक्के लगाए। यह उनकी पावर हिटिंग की झलक थी और उन्होंने पूर्व दिग्गज बल्लेबाज युवराज सिंह की याद दिलाई। भारत के टी ट्वेंटी कप्तान Surya Kumar Yadav Bangladesh दौरे से पहले चोटिल हो गए हैं, जो कि दलीप ट्रॉफी में उनकी खेलने पर संदेह उठा रही है। यादव को दौरे के विषय में अभी तक कोई जानकारी नहीं है। पाकिस्तानी गेंदबाज Mohammad Amir ने अपनी गेंदबाजी से गयाना को मैच हरा दिया। आमिर ने चार ओवरों में उनतालीस रन देकर दो विकेट लिए और गयाना को आखिरी ओवर में 16 रन बनाने के लिए रोका। दक्षिण अफ्रीका के ड्वान प्रीटोरियस ने आमिर के ओवर में तीन चौके और एक छक्का जड़कर अपनी टीम को जीत दिलाई।